ओके सो पार्ट टू में हम लोग बात करेंगे फ्रेजल और इडियम्स जो बचे रह गए थे डे ट्वेंटी एट का। तो अगर किसी कोई चीज़ बांट, बांटी जाती है तो हैंड आउट की जाती है। जब हैंड आउट करते हैं तो डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, ठीक? और हैंड ओवर कर दिया तो गिव टू समबडी एल्स। जैसे कमरे की चाबी तुमने ताला लगाया और दोस्त को दे दी तो you handed over the keys to your friend. Hand over माने किसी को सौंप देना, जो कि यहाँ नहीं था लेकिन साथ साथ चलता चलेगा। अच्छा, फिर आ, कोई चीज़ समझ लेना, फिगर आउट। तो फिगर आउट हुआ अंडरस्टैंड। कई बार तुम कहते हो यार हम समझ में नहीं आ रहा है ये क्या बात बता रहे हैं, तो आई कांट फिगर आउट, है ना। और इसी का एक बनता है गेट द हैंग ऑफ, तो दोनों की मीनिंग सेम हो गई। गेट द हैंग ऑफ मतलब भी वो होता है समझ में आना, बात पकड़ में आना। फिर लोग कहते हैं कई बार नहीं पिक्चर का वो सब प्रोमो वगैरह आता है तो लोग कहते हैं कि वॉच आउट फॉर, तो वॉच आउट फॉर माने होता है ध्यान देना, वॉच आउट फॉर यानी पे अटेंशन, ध्यान देना, वॉच आउट फॉर। और लुक आउट, ये ऐसे अगर कहा कह दिया जाए लुक आउट तो मतलब हो गया बी केयरफुल, लुक आउट। और इसी को बदल दें, आउटलुक कर दें, सिंगल वर्ड होता है आउटलुक, तो आउटलुक हो जाएगा आपका व्यू, आपकी ओपिनियन, वो आउटलुक होता है। अच्छा, और फिर किसी काम में लगे रहना बिना ढील दिए, है ना, तो stick it out. Stick it out माने सतत प्रयासरत रहना, परसिवियर। और इसी का एक और क्या था, कीप एट इट। तो कीप एट इट हम लोग पहले ही कर चुके हैं। Keep at it, stick it out मतलब लगातार बिना ढील दिए काम में सतत प्रयासरत रहना। अच्छा, और तुम जब कहते हो कि ये चीज़ अलग दिख रही है, कोई भी वस्तु है, कोई भी बात है, कोई किसी का कोई गुण है जो अलग दिखता है, है ना, तो हम कहते हैं this thing something sticks out. Stick out माने होता है कि वो अलग दिखता है, है ना।
Can be seen noticeable, जो अलग दिखता है। तो his behaviour sticks out among the crowd, तो सारे लोगों में उसका बिहेवियर सबसे अलग दिखता है। तो समथिंग उसका बिहेवियर हो गया, स्टिक्स आउट माने अलग दिखना। फिर बात करते हैं इडियम्स में। इडियम्स में तुम देख रहे हो कि डिस्कशन के दौरान यही हम क्लास में भी कहते रहते हैं कि जब हम इन लेक्चर्स को करते हैं तो काफ़ी कुछ है जो किताब में नहीं होता, लेकिन हम लोग डिस्कशन के दौरान बात निकल आती है, इसलिए ये वीडियो ज़रूरी है। अब जैसे एक वर्ड है गो बेगिंग, अब हिंदी करोगे तो गो बेगिंग माने भीख मांगने जाना <laughs> तो वो नहीं है। गो बेगिंग का मतलब कोई चीज़ है जो उपलब्ध तो है लेकिन किसी को चाहिए नहीं। जैसे मान लो कोई प्रोडक्ट है, उसका दाम तो कम कर दिए गए, कोई नोकिया का फ़ोन हो, भाई नोकिया वाले हम पे दावा ना करें, मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, तो कोई नोकिया का फ़ोन है और वो डिस्काउंट हो गया साहब फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट, लेकिन कोई ले ही नहीं रहा, तो हम कहेंगे कि this discount offer has gone begging, मतलब इस ऑफर को कोई ले नहीं रहा, ऑफर तो उपलब्ध है लेकिन नोबडी is taking it. फिर नेक्स्ट है गो बाय द बुक, ये हम लोग शुरू में भी उसमें था, तुम्हारे किताब में शुरू के पन्नों में भी था, ये रिपीट हुआ है। गो बाय द बुक माने होता है नियमों का सख्ती से पालन करना। Next is go down the drain, good phrase. Go down the drain माने होता, ड्रेन होती है नाली, तो गो डाउन द ड्रेन हो गया तो यानी वो चीज़ बेकार हो गई, बर्बाद हो गई, वेस्ट में चली गई। तो जब तुम पढ़ते हो, मेहनत करते हो और उसके बाद पेपर में तुम्हारे अपने क्वेश्चंस नहीं मिलते हैं, रिजल्ट नहीं आया, तुम कहते हो my efforts have gone down the drain, यानी हमारी मेहनत बेकार चली गई। तो go down the drain is become wasted. अच्छा, फिर कोई मैच हुआ, अगला phrase go down the wire.
Go down to the wire, ठीक। तो when something goes down to the wire, तो उसका मतलब जो फाइनल जो कहते हैं ना क्लाइमैक्स, वो बड़ा एक्साइटिंग हो जाता है। अंत समय तक एक्साइटमेंट बना रहता है, या अंत समय तक डिसीजन नहीं होता कि कौन जीतेगा कौन नहीं हारे, कौन हारेगा। तो go down to the wire का मतलब है have, uh, an exciting finish. Go down to the wire, the match went down to the wire. Go का पास्ट टेंस ले लेंगे। The match went down to the wire का मतलब मैच का, uh, एंड तक बहुत एक्साइटमेंट बना रहा, तो went down to the wire. अच्छा, कुछ चीज़ें होती हैं जो अगला फ्रेज गो डाउन हिल, मतलब अब धीरे धीरे उस चीज़ की, अ, जो यूजफुलनेस है वो धीरे धीरे कम हो रही है। गो डाउन हिल, एक तो होता है go down hill become old, down hill तो मतलब वो ओल्ड हो रहे हैं, ठीक, और या ग्रेजुअली धीरे धीरे बिकम यूजलेस या इम्पोर्टेंस में कम हो जाना, वही बात है। कोई चीज़ धीरे धीरे महत्व में कम होती जा रही है या ऐसा, तो go on, it is going down hill, उसकी स्थिति बद से बदतर हो रही है। और अतिरिक्त प्रयास करना, go the extra mile, extra effort करना, गो the extra mile, अतिरिक्त प्रयास करना। Some of you are going the extra mile, जिनकी वजह से मुझे ये, अ, लेक्चर्स आगे बढ़ाने पड़ रहे हैं। एक्चुअली आप में से कई लोग ज़रूरत से ज़्यादा आगे बढ़ते चले जा रहे हैं, मेहनत करते जा रहे हैं और हमसे कह रहे हैं सर अब डेज हमारे वोकैब के बढ़, बढ़ाइए। तो you people are going the extra mile, आप और आगे प्रयास कर रहे हैं। और लास्ट है have a bee in one's bonnet. देखो bonnet word actually it's, it's a kind of a cap, तो बी इन द बॉनेट। अब कैप के अंदर एक मधुमक्खी घुसी, यानी हर समय कोई ना कोई खुचड़ पेंच मची है दिमाग में, ये वहाँ से आया। बॉनेट उन्होंने ब्रेन या माइंड को भी ले लिया। तो हर समय किसी एक चीज़ के बारे में सोचना, तो think about only one thing all the time. कोई एक झक चढ़ गई है, बस उसी चीज़ के बारे में बार बार सोच रहे हैं। इसीलिए इसके लिए वर्ड क्रेजी भी आ जाता है कि वही चीज़ झक चढ़ी है, वही सोच रहे हैं बार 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 बार। तो have a bee in the bonnet. Day twenty eight complete.